दोस्तों Total Solution Milan में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ एक सेवन थ्री डबल एट जो ऑडियो car amplifier है, Car Stereo है। इसका पहले वाला वीडियो मैंने डाला था कैसे आईसी को उठाना है, और इसका फ्लैप भी हमने काट के दिखाया था। इसका फ्लैप ख़राब होता हो गया था, सीडी के फ्लैप से काट के फ्लैप किया था। तो इसको आज फुल डिटेल्स हम बताएंगे, इसका कहाँ कहाँ पे कौन सा कौन सा वोल्टेज आता है और कैसे इसको रिपेयर कर सकते हो चेक करके, और इसमें आईसी डाल के इसको ऑन करके भी दिखाएंगे। तो मैं इसका वोल्टेज भी नाप के दिखाऊंगा और कंटिन्यूटी पे भी इसको बताऊंगा। तो बहुत सारा बंदा लोग का यही प्रॉब्लम रहता है, बहुत सारा बंदा लोग कमेंट करता है। तो देखिए ये जो रेगुलेटर आईसी है, ग्राउंड में हमने पकड़ लिया है प्रॉप को। ये देखिए बारह वोल्ट कहाँ कहाँ पे इन होता है, रेड वाला अंदर में है बारह वोल्ट का वायर, और ऊपर में जो पीला वाला है, तो ये देखिए पीला वाला जो वायर है उससे बारह वोल्ट ये वाला कॉयल में आता है। देखिए हम Step by Step दिखाते हैं। कॉयल में आने के बाद एक रजिस्टर रहता है, फ्यूजेबल रजिस्टर, आ, उसमें टेन ओम्स या बाईस ओम्स का हो सकता है। उसके बाद रजिस्टर से निकल के ये जो छोटा वाला आ, जो कैपेसिटर है फाइव वोल्ट को फिल्टर करने के लिए, इसका देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सोलह वोल्ट हंड्रेड माइक्रोफैराड। ये देखिए सोलह वोल्ट हंड्रेड माइक्रोफैराड, ये फाइव वोल्ट के लिए रहता है। यहीं पे एक रेगुलेटर रहता है जो कि फाइव वोल्ट का, आ, तो वो रेगुलेटर ये देखिए यहीं पे बारह वोल्ट इन होता है और रेगुलेटर के ये राइट साइड से ये आउट होता है। तो अभी फाइव वोल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि रेगुलेटर लगा हुआ नहीं है। वो regulator seven eight M zero five होता है दोस्तों। तो ये देखिए उसके बाद ये बड़ा वाला जो कैपेसिटर है इसको आ, ये देखिए ये भी सिक्सटीन वोल्ट का है, बाईस सौ माइक्रोफैराड का रहता, रहता है दोस्तों, कभी कभी हज़ार का भी रहता है। तो ये देखिए इसका भी वोल्टेज हम नाप के दिखाते हैं। ये रेड वाला जो प्रॉप से जो वोल्टेज है बारह वोल्ट, ये देखिए रेड वाला प्रॉप का बारह वोल्ट वही आपको कैपेसिटर में मिलेगा। ये देखिए कैपेसिटर में बारह वोल्ट मिलेगा। उसके बाद देखिए ये राइट साइड से देखिए आईसी का तीन नंबर पिन में आएगा, जो बड़ा वाला पिन रहता है दोस्तों आईसी का, ये देखिए ये वाला पिन में आएगा। तो ये तो हो गया बारह वोल्ट आईसी में इन होगा और बारह वोल्ट और रेगुलेटर आईसी तक आएगा। ये बात आपके सामने क्लियर हो गया। अब हम बताएंगे ये वोल्टेज कहाँ कहाँ से होके गुजरता है, कहाँ कहाँ से होके पैनल में आता है दोस्तों। बहुत सारा बंदा लोग का प्रॉब्लम रहता है, पैनल में लाइट नहीं आ रहा है दोस्तों। तो ये देखिए यहीं पे दो रजिस्टर रहता है, एक तो रहता है 47 के का, एक रहता है 10 के का रजिस्टर। तो 47 के का रजिस्टर होके वोल्टेज जो निकलता है 0.60, वो दोस्तों यहीं पे एक ट्रांजिस्टर रहता है, उसका बेस में आता है दोस्तों। ट्रांजिस्टर का नंबर है वन ए एम लिखा रहता है दोस्तों। ट्रांजिस्टर का जो नंबर रहता है B T three nine zero four A N P N transistor है दोस्तों। फोर्टी वोल्ट तक काम करता है, ये दो सौ मिली एम्पियर में चलता है दोस्तों। तो ये देखिए, और और एक रजिस्टर लगा हुआ रहता है 103 मतलब 10 के का, जो कि इसका बेस और एमीटर के साथ जुड़ा रहता है, और एक कैपेसिटर भी रहता है एमीटर में लगा हुआ। तो इसका देखिए एमीटर सीधा जो है ग्राउंड के साथ जुड़ा रहता है। देखिए ये ग्राउंड में एमीटर में आप लगाओगे, मैं नज़दीक से दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये दोस्तों 47 के का रजिस्टर है और उसके बाद 10 के का है, इसमें लिखा हुआ है 473 और एक में 103 जो कि कोड नंबर में लिखा हुआ रहता है दोस्तों। ये देखिए, और ये ट्रांजिस्टर का बेस है दोस्तों। ये बेस में वोल्टेज जाता है ड्रॉप होने के बाद 12 वोल्ट ड्रॉप होने के बाद 0.6 वोल्ट जाता है दोस्तों। आ, और एमीटर जो है दोस्तों, एमीटर और बेस के साथ वो रजिस्टर लगा रहता है 103 का, और एमीटर सीधा ग्राउंड के साथ जुड़ा रहता है दोस्तों। आपको ग्राउंड में मिलेगा। उसके बाद इसका कलेक्टर है, ये सामने वाला पिन कलेक्टर से होके जो वोल्टेज है दोस्तों, ये फॉइल के फॉइल से होके जो ये पत्ता लगता है वहाँ का जो सेवन नंबर पिन है दोस्तों, वो वही से होके पैनल में आता है। तो ये देखिए, इतना तक तो आप लोग समझ ही लिया है इसका कहाँ कहाँ पे कौन सा वोल्टेज आता है। आप रेगुलेटर लगाने के बाद ये रेगुलेटर में से जो फाइव वोल्ट निकलेगा दोस्तों, वो फाइव वोल्ट आपको लास्ट वाला जो दो पिन है दोस्तों, जहाँ पे पत्ता लगता है वहीं पे आता है। तो ये देखिए, आप कॉन्टिन्यूटी मोड में भी मैं इसको आप लोगों को कॉन्टिन्यूटी दिखाऊंगा। ये देखिए सारा पे कॉन्टिन्यूटी मिलेगा जहाँ जहाँ पे इसका कनेक्शन है। ये देखिए, ये देखिए इसका कलेक्टर से होके देखिए पत्ता का जो सेवन नंबर पिन है, मैं मीटर का प्रॉप को लेके जा रहा हूँ। ये देखिए जो सेवन नंबर पिन है वहीं पे कलेक्टर का कनेक्शन है, वही से कलेक्टर के साथ जुड़ा हुआ है ये ट्रांजिस्टर। उसके बाद ये देखिए ये जो बारह वोल्ट है दोस्तों, बारह वोल्ट सीधा जो बारह वोल्ट है उसके साथ जुड़ा रहता है। और ये फाइव वोल्ट जो है दोस्तों, ये देखिए लास्ट वाला जो दो पिन है दोस्तों उसके साथ जुड़ा रहता है, जो पत्ता का ऐसे कंटिन्यूटी मिलता है।
तो अभी देखिए ये पत्ता लगाने के बाद इस जो फ्लैप को लगाएंगे, स्ट्रिप को लगाएंगे, ये स्ट्रिप को लगाने के बाद ऐसे करके लगाते हैं तो आप आ, देखोगे मेन पावर बोर्ड से कहाँ कहाँ पे पैनल बोर्ड में वोल्टेज आता है, कौन सा सेंसर के लिए आईसी काम करता है, कौन सा आ, जो है पैनल के लिए काम करता है। बहुत सारा बंदा लोग का पैनल में लाइट नहीं आता है, वो कमेंट करके बोलते हैं दोस्तों, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो ये देखिए ये जो दो नंबर पिन है लास्ट जो दो नंबर, ये देखिए ये जो कंटिन्यूटी मिल रहा है दोस्तों फाइव वोल्ट का, तो फाइव वोल्ट जो है वो दो नंबर पिन में आता है। उसके बाद ये देखिए ये आईसी का ये वाला पिन में आ जाता है, डायरेक्ट ही इसमें इन होता है दोस्तों। फाइव वोल्ट इन होने के बाद यही से जो है आईआर का जो वोल्टेज निकलता है दोस्तों सेंसर का, ये वाला आईसी काम करता है। ये पिछले वाला हिस्से में देखिए सेंसर लगा हुआ है, ये सेंसर में तो फाइव वोल्ट ड्रॉप होने के बाद थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट बन के ये सेंसर में इन होता है दोस्तों। और उसके बाद इसका आईआर वोल्टेज निकल के जो रिमोट से काम करता है दोस्तों, आईआर के लिए भी आईसी से जो वोल्टेज निकलता है। तो ये देखिए ये भी फाइव वोल्ट मिल रहा है, मिलता है दोस्तों। ये कंटिन्यूटी में हम दिखा रहे हैं ये आईसी जो है। और दूसरा वाला जो आईसी है दोस्तों ये पैनल के लिए काम करता है, इसका भी वोल्टेज ये देखिए ये जो पिन है दोस्तों सेवन नंबर पिन है, वही से इसका देखिए छोटा वाला एक कंडेंसर दिख रहा है। ये देखिए सेवन जो पिन है मैं दिखा रहा हूँ, यही से देखिए छोटा वाला जो कंडेंसर है ये पैनल बोर्ड में वही पे आता है मेन बोर्ड से। ये देखिए ये आईसी के पिन में आपको वोल्टेज मिल जाएगा, आ, एक फ्यूजेबल रजिस्टर होके इसमें आता है और इसमें कंडेंसर से फिल्टर होता है दोस्तों, उसका मिली एम्पियर थोड़ा कम होता है। उसके बाद ये देखिए सीधा जो है पैनल में आ जाता है। और डिस्प्ले का जो लाइट वगैरह है दोस्तों वो ये आईसी चलाता है। इसका नंबर मैं दिखा देता हूँ, इसका नंबर है ए फोर नाइन जीरो वन दोस्तों, ये इसका नंबर है। ये आईसी पैनल के लिए काम करता है दोस्तों। ये देखिए डिस्प्ले का साफ-साफ दिखाई दे रहा है, पैनल का कनेक्शन उससे है। तो ये सेवन नंबर पिन से ये निकलता है वोल्टेज। उसके बाद ये फाइव वाला फाइव वोल्ट जो निकलता है ये वाला आईसी काम करता है, सेंसर का काम करता है दोस्तों। जो रिमोट वगैरह काम में होता है, कीपैड काम करता है दोस्तों, ये की बटन वो इस आईसी से होता है दोस्तों, इस आईसी से गुजर गुजर के चलता है। तो ये देखिए ये पूरा साफ साफ आपको पैनल वाला और वो वाला आईसी का दोनों जो आईसी का हमने दिखा दिया है। अभी ये आईसी को हम मेन बोर्ड में डालेंगे, तो इसको डाल के कैसे सोल्डर करना है इसका भी तरीका है दोस्तों। डायरेक्ट इसको सोल्डर मत करना, इसको पहले बॉडी के साथ सेट करना पड़ेगा थोड़ा हीट सिंक कंपाउंड लगा के। तो ये देखिए हीट सिंक कंपाउंड थोड़ा लगा देते हैं हम इस आईसी के ऊपर। ये लगाना ज़रूरी है, नहीं तो आईसी फूक जाएगा दोस्तों हीट के कारण। तो इसमें देखिए ऐसे करके बैठा दीजिए। बैठाने के बाद इसका जो नाट है दोस्तों, दोनों स्क्रू को हम लगा देंगे आईसी के पिछले हिस्से से, प्लेट को हम आईसी का जोड़ देंगे। तो पूरा टाइट नहीं करेंगे दोस्तों, इसको थोड़ा सा लूज़ रखेंगे, आ, क्योंकि साइड वाला जो नाट है दोस्तों और एक उसको कसने के बाद ही आईसी का नाट को हम कसेंगे। और दोस्तों इसको ज़ोर से मत कसिए, आ, मतलब टाइट तो रहेगा लेकिन बहुत सारा बंदा लोग इतना ज़ोर से कस देता है आईसी क्रैक हो जाता है। उसके बाद 10 मिनट चलने के बाद जो है आ, कार स्टूडियो ख़राब हो जाता है। तो सोचता है नया आईसी लगाया फिर भी ख़राब हो गया, उसका कारण क्या है दोस्तों। इतना ज़ोर से आप कस देते हो इसको कि आईसी अंदर ही अंदर क्रैक हो जाता है और उसमें प्रॉब्लम हो जाता है। उस बात का ध्यान ज़रूर रखिए। आप देखिए इसका जो रेगुलेटर आईसी है उसको हम बैठा रहे हैं, इसका रेगुलेटर आईसी जो कि seven eight M zero five है दोस्तों। तो ये भी ज़ीरो पॉइंट फाइव मिली एम्पियर में काम करता है दोस्तों। इसके लिए कंडेंसर लगा हुआ है एक हंड्रेड वोल्ट और सिक्सटीन माइक्रोफैराड का। तो ये देखिए हम इस आईसी का सारा पिन को सोल्ड करते। तो इसको अभी सोल्ड करने का तरीका है, आप ये दो कतर में यहाँ पे पिन है तो एक बार इस साइड में एक बार उस साइड में ऐसे करके आप इसको सोल्डर कीजिए, बारी बारी करके, बगल बगल में मत कीजिए क्योंकि ज़्यादा हीट के कारण आईसी भी ख़राब हो सकता है लगाने के टाइम पे। आप देखिए जो पत्ता मैंने काट के रखा था फ्लैप जो कि सीडी से, वो देखते हो चलता है कि नहीं चलता है दोस्तों, क्योंकि इसका जो छोटा वाला पत्ता था वो तो ख़राब हो गया। मैंने पहले वाला वीडियो में दिखाया था इसको कैसे नाप लेके इसको काटना है दोस्तों। ये देखिए इसको काट के हम इसका सामान कर दिया है, एक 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 जैसा पतला कर दिया है दोस्तों। ये देखिए अभी हमने इसको डाल दिया है। अब देखेंगे ये कार स्टूडियो चलता है कि नहीं चलता है दोस्तों। इसके इसमें हम 12 वोल्ट अभी इन करेंगे, 12 वोल्ट का कनेक्शन देंगे पहले ग्राउंड का, उसके बाद पॉजिटिव वाला कनेक्शन हम लगाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों और एक प्रॉब्लम आ गया है, इसका जो वॉल्यूम है दोस्तों, वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ से देखिए टूट गया है। देखिए मेरा नाइफ उसमें घुस गया है, ऐसा भी प्रॉब्लम आता है, आप लोग देख लीजिए। तो ऐसा प्रॉब्लम आने से आप कैसे इसको चेक करोगे, नाइफ को उसके अंदर आ, डाल के देखिए, अगर नाइफ घुस जाता है तो पिन कट गया है, वो ऊपर से दिखाई नहीं देता है दोस्तों। उसको भी हम सोल्ड कर देंगे तो ये प्रॉब्लम एकदम सीधा सही हो जाएगा।
तो ऐसा प्रॉब्लम भी आप लोगों के साथ आ सकता है दोस्तों। तो आप इसको सीधा सा ये सोल्ड कर दीजिए, इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। और दोस्तों मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप 300 से 320 से करीब वीडियो है दोस्तों, वो देख के लाभ उठा सकते हो। उससे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, आप लोग टेक्नीशियन हो या नॉन टेक्नीशियन हो। और दोस्तों इस वीडियो को डालने के बाद ये जो दो वीडियो मैंने डाला है, ये सेकंड पार्ट है दोस्तों। तो इस दो वीडियो डालने के बाद आप लोगों को कार स्टूडियो रिपेयर करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए दोस्तों। मेरे को लगता है आप लोगों को पूरा जानकारी मिल गया है और भी मैं वीडियो लाता रहूँगा। तो देखिए अभी मैंने वॉल्यूम का जो आ, कटा हुआ था लेग उसको सोल्ड कर दिया, अभी इसमें लाइन दे दिया। एक बार देखिए पैनल में ब्लिंक किया है लाइट, अब इसको ऑन करके देखेंगे तो देखिए मेरा जो कार स्टीरियो था वो दोस्तों बिल्कुल सही हो गया। अभी इसमें हम स्पीकर का कनेक्शन लगा के दिखाएंगे चला के दोस्तों। इसका साउंड तो सुना नहीं सकते, कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा सॉन्ग चलाने से। तो मैं स्पीकर को लगा के उसके ऊपर कुछ रख के इसका वॉल्यूम बढ़ा घटा के हम इसको दिखाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी है इसका। तो इसमें जो आईसी था दोस्तों वो T D A seven three eight seven I C था, उसके जगह में हमने T D A seven three eight eight I C को लगाया दोस्तों। दोनों आईसी काम करेगा एक ही आ, कार स्टीरियो में। तो देखिए इसका साउंड जो आ रहा है दोस्तों बहुत ही अच्छा आ रहा है। इसका देखिए ऊपर के ऊपर के ऊपर मैंने एक डिसोल्डर वायर रख दिया है, वो देखिए वाइब्रेट हो रहा है। इसको साउंड अभी बढ़ाएंगे। ये देखिए ये कार स्टूडियो बिल्कुल सही हो गया दोस्तों। अब इसको थोड़ा थोड़ा करके मैं इसका वॉल्यूम को बढ़ाऊंगा तो ये देखिए ये नाचने लगेगा दोस्तों। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये नाच रहा है दोस्तों। मेरा कार स्टूडियो जो था वो बिल्कुल सही हो गया। आप लोग ऐसे करके इसको रिपेयर कर सकते हैं। और दोस्तों इस कार स्टूडियो को अभी हम सेट करके दिखाएंगे। इसको बिल्कुल ही अच्छे से इसको जल्दी से जल्दी हम सेट कर लेते हैं, वो भी आप देख लीजिए। इसको सेट करने के बाद इसको कैसे दिखता है। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं उसमें कोई भी फेक वीडियो नहीं डालता हूँ। वो जो प्रोडक्ट आता है आप लोगों के सामने ही खोल के उसका हम रिपेयर करता हूँ दोस्तों। पहले से हमको पता नहीं चलता है कि उसके अंदर आ, क्या प्रॉब्लम रहता है। तो कभी-कभी छोटा-छोटा सा भी प्रॉब्लम दिखने को मिलता है वो भी उसका भी वीडियो हम डालते हैं। और कभी-कभी बहुत ही अच्छा जो प्रॉब्लम मिलता है दोस्तों वो भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए, आप लोग कमेंट कीजिए, ज़रूर कीजिए। और आप लोग लाइक बहुत कम करते हैं दोस्तों, लाइक करने से क्या होता है वीडियो करने की इच्छा और भी बढ़ जाता है। तो okay, thank you watching my video.